हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ मैथमेटिक्स में प्रश्नावली 7.5 का प्रश्न संख्या 13, 14 और 15 यानी कुल मिलाकर तीनों क्वेश्चन हम लोग आज कवर करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि क्लास ट्वेल्थ मैथमेटिक्स का जो चैप्टर सेवन है वह पूरा समाकलन आई मीन इंटीग्रेशन है। तो प्रश्न संख्या 13 जो है वह यूं क्वेश्चन है कि दो बटा one minus x into one plus x square. तो प्रश्नावली 7.5 में स्पेशली जितना भी क्वेश्चन है उस सबका इंटीग्रेशन हम लोग जो करते हैं पार्शियल फ्रैक्शन यानी कि आंशिक भिन्न में बदल करके जितना भी क्वेश्चन है, तो अलग अलग क्वेश्चन के हिसाब से दो तीन इसमें फॉर्मूले लगते हैं। तो इसमें ध्यान देना है कि हमारा जो क्वेश्चन है ये देखिए वन माइनस एक्स रैखिक समीकरण है, रैखिक बहुपद है, ठीक है ना, और ये वाला जो है ये द्विघात है, ये रैखिक और ये द्विघात है। तो जब एक रैखिक हो और एक द्विघात हो, ध्यान यह दीजिएगा कि द्विघात का गुणनखंड अगर नहीं किया जा सके तो इसको पार्शियल फ्रैक्शन में बदलने का फॉर्मूला होता है ए बटा ये रैखिक बहुपद plus b x plus c बटा ये द्विघात बहुपद, ठीक है ना, ये फॉर्मूला होता है। तो कैसे बनाएंगे, तो देखिए सबसे पहले लिखेंगे माना, और जो हमारा क्वेश्चन है ये वाला two one minus x into one plus x square बराबर जब इसको पार्शियल फ्रैक्शन में बदलेंगे तो हो जाएगा ए और बटे में रैखिक बहुपद वन माइनस एक्स प्लस होता है बी एक्स, ये बी एक्स है प्लस सी और बटा में हो जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर। ये हमारा क्या होता है, फॉर्मूला होता है आंशिक भिन्न में पार्शियल फ्रैक्शन में बदलने का। कोई दिक्कत? चलिए अब क्या करेंगे कि ये तो हमारा ऐसे ही रहेगा, दो बटा one minus x into one plus x square, और इधर हम लोग क्या करेंगे एलसीएम ले लेंगे। तो जब इसका एलसीएम करेंगे तो one minus x into one plus x square ही होगा, इसका एलसीएम यही होगा, ठीक है ना। तो जब इसका एलसीएम यही होगा तो इसमें इससे डिवाइड करेंगे तो one minus x one minus x cancel जा रहा है, तो आपके पास क्या बचेगा, बच जाएगा a into one plus x square. Clear है, प्लस लगाएंगे और यहाँ देखिए ये हमारा पूरा कट गया, वन प्लस एक्स स्क्वायर कट जा रहा है, तो बचेगा बी एक्स और बी एक्स और इंटू में ये वन माइनस एक्स, फिर से प्लस सी है, प्लस सी लगाएंगे, देखिए यहाँ से, और इसको भी इंटू करेंगे, इससे ये कैंसिल था तो फिर से वन माइनस एक्स इसको इंटू कर देंगे। यहाँ तक कोई दिक्कत? तो हमने एलसीएम लेकर ऐसा कर दिया। अब क्या हुआ कि ये और ये दोनों कैंसिल हो गया, कट चुका है। तो अब हमारे पास क्या आएगा, तो अब हमारे पास इस तरफ तो ओनली दो है और इस तरफ आ गया ए इंटू, और इसको थोड़ा सा सही कर लीजिए, वन प्लस एक्स स्क्वायर को लिख देंगे एक्स स्क्वायर प्लस वन, ताकि हमको आगे इजी हो। प्लस में हमको इसको बी इंटू, ध्यान से देखिएगा, बी इंटू और ये बी और ये एक्स इसको इंटू कर दीजिए, बी को बाहर करेंगे, एक्स को इससे इंटू करेंगे तो एक्स, और माइनस एक्स एक्स को करेंगे तो माइनस एक्स स्क्वायर, तो पहले लिख देंगे माइनस एक्स स्क्वायर और प्लस हो जाएगा x, minus x square plus क्या हो जाएगा एक्स, और प्लस सी लगाएंगे और यहाँ पे भी इंटू कर देंगे सी से, तो ये तो कुछ नहीं होगा, माइनस एक्स पहले और प्लस वन। देखिए इसको इतना लिखने में कोई डाउट बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। अब यहाँ तक जब हम आ गए तो क्या करेंगे, अब इसको हम लोग समीकरण एक मान लेते हैं, ध्यान दीजिएगा, इसको समीकरण एक मान देंगे, ठीक है ना। अब क्या करेंगे, इस ये देखिए दो और इस तरफ जो है इसमें दोनों तरफ यानी एल एच एस और आर एच एस दोनों तरफ जो है एक्स स्क्वायर एक्स के गुणांक और अचर संख्याओं की तुलना करने पर, ध्यान दीजिएगा, लिखेंगे अब दोनों तरफ, दोनों तरफ एक्स स्क्वायर एक्स के गुणांक एवं या और अचर संख्याओं, अचर संख्याओं की तुलना करने पर, तुलना करने पर, तुलना करने पर, ठीक है ना। तो अब तुलना कीजिए, तो ये देखिए इस तरफ एक्स स्क्वायर का गुणांक कुछ है, एक्स स्क्वायर है ही नहीं, तो यहाँ क्या हो जाएगा जीरो। और इधर देखिए इसमें अगर गुना करेंगे ए को एक्स स्क्वायर से, तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट गुणांक क्या हो जाएगा, ए आ जाएगा, ठीक है ना। इसमें क्या आ जाएगा, तो माइनस का बी आ जाएगा, क्योंकि इसको गुना करेंगे तो minus b x square minus b, और इसमें एक्स स्क्वायर है ही नहीं, तो यही आपका होगा। और इसको मान लीजिए इस तरीके का ये रोमन से समीकरण एक, कोई डाउट। फिर देखिए एक्स स्क्वायर का कंपेयर कर लिए तुलना, अब एक्स का, तो एक्स का गुणांक इधर कुछ भी नहीं एक्स है, तो एक्स इधर जीरो आ जाएगा, और इस तरफ इसमें एक्स नहीं है, इसमें आ गया देखिए बी एक्स, बी को एक्स से गुना करेंगे बी एक्स, तो यहाँ पे आ जाएगा बी, और इसमें माइनस सी एक्स हो जाता है, तो इसमें आ जाएगा माइनस सी।
ये आपका हो गया समीकरण दो। देख रहे हैं किस तरीके से इक्वेशन बना रहा है। अब अचर संख्या की तुलना करेंगे तो अचर संख्या कितना है, दो है, तो इस तरफ हो जाएगा दो और इसमें अचर आ जाएगा एक को ए से गुना करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा कितना ए, और इसमें तो होगा नहीं क्योंकि एक्स स्क्वायर और एक्स है, और इसमें हो जाएगा प्लस का सी, तो ए प्लस सी, ये हो गया समीकरण तीन। कोई डाउट? अब आपको क्या करना है स्टूडेंट कि समीकरण एक, समीकरण दो और समीकरण तीन को सोल्व करके ए, बी और सी का वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है ना। तो आप इसको अलग वैल्यू निकाल सकते हैं आराम से इक्वेशन की मदद से। तो इसको हम अलग जो है सोल्व कर चुके हैं। तो इसमें ए बराबर निकल जाता है कितना, ए बराबर हमारा निकल जाता है एक, और बी बराबर भी निकल जाता है एक, और सी बराबर भी निकल जाता है एक, ठीक है ना। तो इसको करने में बहुत टाइम लगता, अगर हम बनाते तो वीडियो लंबा हो जाता, इसीलिए आपको इसको ए बी सी का मान निकाल देना है। और आप निकालिएगा तो ए बी और सी तीनों का वैल्यू कितना आ रहा है, एक आ रहा है। अब क्या करेंगे, ए बी और सी का वैल्यू जो है यहाँ पर देखिए ये समीकरण एक जो हमने माने थे, यहाँ पर ए बी और सी, यहाँ पर ए बी सी का वैल्यू रख देंगे। बहुत आसान है स्टूडेंट्स, आराम से समझिए। तो लिखेंगे अब ए बी और सी का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है ना। तो यहाँ देखिए समीकरण एक में, तो समीकरण एक यही है हमारा, ये देखिए ये वाला दिखाई दे रहा होगा। तो इसमें क्या करेंगे, दो का दो ही रह जाएगा इस तरफ, तो ध्यान से देखिएगा इधर तो दो ही रह जाएगा ये, और बटा में क्या है, बटा में हमारे पास है one minus x into one plus x square, और हमारा इधर हो जाएगा, ये देखिए ए है, ये देखिए ए है, तो ए बी और सी तीनों का वैल्यू डाल रहे हैं आप, आराम से समझिए। तो ये हो जाएगा वन बटा और हो जाएगा वन माइनस एक्स प्लस में हो जाएगा बी एक्स, ठीक है ना। तो बी का मान वन है तो वन एक्स प्लस सी है, सी भी हमारा एक है, और बटे में क्या था, तो बटे में था वन प्लस एक्स स्क्वायर, यही था हमारा, डाल दिए वैल्यू। अब क्या करेंगे स्टूडेंट्स, दोनों तरफ समाकलन कर देंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स, यानी कि डी एक्स के रिस्पेक्ट में। यहाँ पर देखिए समाकलन इधर भी कर दिए डी एक्स, इधर भी कर दिए dx और इधर भी कर दिए dx, दोनों तरफ क्या कर दिए समाकलन। एबीसी का वैल्यू रखने के बाद अब क्या करेंगे कि अब हम आराम से सिंपली में इसका इंटीग्रेशन करेंगे। तो इसका one by one minus x का इंटीग्रेशन क्या होता है आपको पता होगा, इसका होता है log mod one minus x यानी लॉग एक्स होता है। वन बटा वन माइनस एक्स का इंटीग्रेशन होता है लॉग एक्स, और एक्स के जगह पर मेरे पास क्या है वन माइनस एक्स है, तो डाल दिए। अब देखिए ध्यान से कि इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो इसको अलग अलग कर देंगे, क्या कर देंगे अलग अलग, एक बार इसके और एक बार इसके, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं इंटीग्रेशन का साइन, और एक को x से इंटू करेंगे तो क्या हो जाएगा ओनली x हो जाएगा। तो x बटा में one plus x square plus लगाएंगे और फिर इंटीग्रेशन और एक ये एक और बटे में वन प्लस एक्स स्क्वायर, यहाँ भी डी एक्स यहाँ भी डी एक्स, ठीक है ना। यानी हम इसको अलग अलग कर दिए, इसको खोल दिए, इसके साथ भी वन प्लस एक्स स्क्वायर और इसके साथ भी वन प्लस एक्स स्क्वायर। अब आराम से इसका इंटीग्रेशन करेंगे, ठीक है ना। इसका इंटीग्रेशन कैसे करेंगे, ये तो ऐसे ही रहेगा लॉग वन माइनस एक्स और प्लस, देखिए आप ध्यान से देखिए इसको हम जो है कि कैसे इंटीग्रेशन करेंगे, तो जानते हैं कि इसका डिफ्रेंसिएशन जो है डिफ्रेंसिएशन टू एक्स होता है, तो यहाँ हम टू कर दे और यानी दूसरे ऊपर जो है गुना कर दे और ले या दूसरे भाग कर दे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि टू से टू क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना। अब जो है आप आराम से आप जो इसको क्या मान सकते हैं टी, क्या मानेंगे टी, तो ये टी करेंगे तो टू, इसका डिफ्रेंसिएशन क्या होता है टू एक्स डी एक्स, तो टू एक्स डी एक्स क्या हो जाएगा डी टी हो जाएगा, तो डी टी हो जाएगा तो इसका हो जाएगा लॉग टी, क्या हो जाएगा लॉग टी हो जाएगा। लेकिन टी हम किसको माने हैं वन प्लस एक्स स्क्वायर को, तो यहाँ पर डाल लेंगे, पहले तो लॉग लिखे one by two log one by two log t, और टी के जगह पर क्या है वन प्लस एक्स स्क्वायर। तो ये सिंपली हम पुट कर देंगे, इस चीज़ को समझे कि नहीं, हम दो से उधर गुना कर दिए इधर डिवाइड कर दिए, और क्यों, और इसको मान लेंगे टी, तो इसका जब हम डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो टू एक्स डी एक्स जो है डी टी हो जाएगा, और तो डी टी बाई क्या हो जाएगा टी, तो डी टी बाई टी का जो होता है इंटीग्रेशन वो लॉग टी होता है, और टी हम इतना बराबर है टी का वैल्यू डाल दिए, इससे बहुत जल्दी बन गया। प्लस इंटीग्रेशन वन बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन आपको पता है क्या होता है, टेन इनवर्स एक्स होता है, तो यहाँ पे क्या डाल देंगे टेन इनवर्स एक्स पूरा आपका हो गया, प्लस में क्या डाल दिए सी, और इसी के साथ आपका क्वेश्चन जो है पूरा बन चुका है, यही हमारा आंसर है। लेकिन इसमें क्या ध्यान देना है, एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि ये देखिए वन माइनस एक्स, तो वन माइनस एक्स, तो एक्स का कोफिशिएंट क्या है, तो एक्स का कोफिशिएंट माइनस वन है, तो यहाँ पे लगाएंगे माइनस वन और एक लाइन इसको और बढ़ा देंगे फाइनली, तो ये माइनस आ जाएगा, तो माइनस का लॉग और हो जाएगा वन माइनस एक्स प्लस हो जाएगा one by two log mod one plus x square plus का हो जाएगा tan inverse x plus c, और यही हमारा फाइनली क्या हो गया, आंसर हो गया। तो मैं उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन नंबर तेरह आप अच्छी तरीके से समझ चुके हैं, ठीक है ना। अब हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह, ठीक है। देखिए ये है क्वेश्चन नंबर चौदह, बहुत आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर चौदह जो है बहुत ईजी है। देखिए ये हमारा क्वेश्चन है थ्री एक्स माइनस वन बटा वन प्लस टू का होल स्क्वायर, ठीक है ना, का डिफ्रेंसिएशन इंटीग्रेशन आपको ज्ञात करना है, इसका मान ज्ञात कीजिए, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसको पार्शियल फ्रैक्शन में बदलते हैं। तो ध्यान दीजिए कि ये जो क्वेश्चन है, ये जो क्वेश्चन है जिसका द्विघात समीकरण हो, है ना, और उसका जब पार्शियल फ्रैक्शन में बदलेंगे तो पहले ए बटे ये रैखिक बहुपद लगाएंगे, अब प्लस बी बटा जो आपका क्वेश्चन है वो डाल देंगे, ठीक है ना। कुल मिलाकर देखिए ऐसे मैं बात कर रहा हूँ कि इसको जब पार्शियल फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो ये तो इस तरफ ऐसा हो जाएगा, और जब इसको पार्शियल फ्रैक्शन में बदलेंगे तो ए बटा एक्स प्लस टू हो जाएगा फॉर्मूला के अकॉर्डिंग, और प्लस बी बटा जो आपका क्वेश्चन है वही रह जाता है। ये इसका फॉर्मूला होता है। जब भी इस तरीके का क्वेश्चन हो तो इसको एक ए बटे रैखिक बहुपद और प्लस बी बटा द्विघात बहुपद हो जाता है, ठीक है ना। चलिए तो इसको हम ऐसे चेंज कर दिए। अब इसको आराम से इधर तो यही रहेगा थ्री एक्स माइनस वन बटा में एक्स प्लस टू क्या होल स्क्वायर, और इधर एलसीएम करेंगे तो इसका एलसीएम दोनों का कितना हो जाएगा, एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर ही होगा, क्योंकि दो और चार का एलसीएम कितना होता है, चार होता है। तो एक्स प्लस टू और एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर का एलसीएम एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसमें ये से ये इसमें स्क्वायर है और इसमें एक्स प्लस टू है तो कैंसिल होगा तो स्क्वायर उड़ जाएगा, तो आपके पास क्या बचेगा, a into x plus two बचेगा, और इसमें पूरा का पूरा कैंसिल हो गया तो ओनली प्लस क्या हो गया, बी। ये बहुत आसान था। अब देखिए ये से ये कैंसिल हो गया तो इधर बच गया थ्री एक्स माइनस वन और इधर आ गया a into x plus two plus b. इसको तो हमको मानना है समीकरण एक हमेशा। अब देखिए इसमें हम आराम से x है और इधर भी x है और अचर है, अचर संख्या है, तो लिखेंगे कि दोनों तरफ आराम से, बहुत इजी है, दोनों तरफ x के गुणांक, x के गुणांकों और अचर संख्याओं की तुलना करने पर, दोनों तरफ x के गुणांकों और अचर संख्याओं की तुलना करने पर, ठीक है ना, ये आराम से सब करता है। अब देखिए इस तरफ x का गुणांक कितना है, तीन है, तो इधर तो हो गया तीन और बराबर में इधर देखिए ए एक्स, तो x का गुणांक क्या हो जाएगा a, और कहीं x नहीं है तो a। तो देखिए कितना इजी से मुझे a का मान निकल गया, इसको मान लीजिए समीकरण एक, a बराबर निकल गया। अब देखिए अचर संख्या इधर कितना है माइनस वन, तो इधर लगाएंगे माइनस वन और इधर अचर संख्या में कितना होगा टू को ए से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा टू ए, और बी भी तो हमारा अचर संख्या ना प्लस बी, इसको मान लीजिए समीकरण दो। तब इसमें देखिए ए का मान तो निकल गया, ए बराबर कितना आ गया तीन, अब बी बराबर क्या हो जाएगा, तो देखिए यहाँ पर ए का मान रख दीजिए तो तीन दूनी कितना हो जाएगा छः, इधर प्लस छः उधर जाएगा तो माइनस छः, तो माइनस ए का माइनस छः, तो बी बराबर कितना हो जाएगा माइनस सात। तो आराम से देखिए ए और बी का मान निकल गया, ए बराबर और ये बी का मान निकल गया। अब ए और बी का मान जो है समीकरण एक में रखते हैं, हर क्वेश्चन की तरह इसमें भी, तो लिखेंगे ए और बी का मान समीकरण एक में रखने पर, अब कुछ नहीं करना है, समीकरण एक देखिए, ये देखिए है ना समीकरण एक, इसमें ए और बी के जगह पर ए के जगह पर तीन और बी के जगह पर माइनस सात केवल पुट कर देना है। तो क्या हो जाएगा इसे देखिए, इस तरफ तो ऐसे ही रहेगा थ्री एक्स माइनस वन बटा में एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, और इधर हो जाएगा तीन बटा एक्स प्लस टू और प्लस में हो जाएगा बी बटा, यानी बी कितना है हमारे पास, सॉरी वैल्यू रखना है ना, ये माइनस सेवन है स्टूडेंट्स, ध्यान देना माइनस सेवन, बी का मान कितना आया माइनस सेवन, तो माइनस सेवन बटा एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर। ये देखिए आराम से रख दिए। अब क्या करेंगे, दोनों तरफ आराम से इंटीग्रेशन कर देंगे, ध्यान से देखिए, तो इधर भी इंटीग्रेशन कर दिए विद रिस्पेक्ट टू एक्स, इधर भी कर दिए डी एक्स और इधर भी कर दिए, देखिए इंटीग्रेशन कर दिए। अब इंटीग्रेशन आराम से कर दीजिए, तो आपको पता है कि ये थ्री एक्स और ये बटा टू, इसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, तो ये बाहर चला जाएगा कांस्टेंट, ये हमारा कांस्टेंट जो है वो क्या हो जाएगा बाहर चला जाएगा। एक लाइन बढ़ा देते इसको ऐसे लिख सकते हैं कि थ्री बाहर में तो इधर वन बटा x plus two d x plus, और इसमें भी ये भी बाहर, तो ये प्लस नहीं माइनस कर दीजिए, माइनस सेवन बाहर कर दिए, तो इधर क्या बच गया इंटीग्रेशन में वन बटा एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, यही बचेगा ना, सिंपल सा है, यही बचने वाला है। तो अब क्या करेंगे हम लोग, कि ये हो जाएगा क्या चीज़, three log mod x plus two, क्योंकि वन बाई एक्स का वन बाई एक्स का लॉग जो इंटीग्रेशन होता है लॉग एक्स होता है और एक्स की जगह पर क्या है एक्स प्लस टू है, तो हमने डाल दिया। अब देखिए माइनस सेवन और इसको थोड़ा सा और बढ़ाना ही नहीं तो बाद में प्रॉब्लम हो जाएगा, आप लोग नहीं समझिएगा। इसको क्या करेंगे कि इसको जब ऊपर भेजेंगे तो ये हो जाएगा एक्स प्लस टू और पावर में माइनस टू चला जाएगा। जब पावर ये नीचे था प्लस ऊपर जाएगा तो माइनस में आ जाएगा ये इसका पावर, ठीक है ना, और फिर से इसका डी एक्स हो जाएगा, प्लस क्या हो जाएगा अभी डी एक्स ही रहेगा अभी, ठीक है ना। अब देखिए अब यहाँ पे ये तो ऐसे ही रहेगा three log x plus two और माइनस सेवन। अब देखिए ध्यान से, अब यहाँ पे इसका जब हम लोग इंटीग्रेशन करेंगे, आराम से देखिएगा, तो इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या हो जाएगा सेवन इंटू, ठीक है ना, seven into x plus two, और आपको पता है कि पावर एक प्लस हो जाता है और वही जो है आपका नीचे आ जाता है, यानी कि माइनस वन प्लस टू जो पावर है ना, जो भी पावर है प्लस वन हो जाता है फार्मूला से, और जो पावर ऊपर रहता है वही नीचे आ जाता है, आपको पता है। उसके बाद क्या कर देंगे प्लस का सी। अब देखिए आराम से, अब लास्ट लाइन अब सवाल बन जाएगा, तो बराबर हो जाएगा थ्री लॉग, ये तो ऐसे ही रहेगा एक्स प्लस टू, और इसको जब करेंगे तो माइनस वन हो जाएगा पावर, ध्यान से देखिए इसका पावर माइनस वन, एक दाव और बढ़ा देते हैं, तो इसका मतलब हो गया एक्स प्लस टू का पावर माइनस वन और यहाँ पे माइनस वन प्लस का सी, ठीक है ना। तो अब हो जाएगा three log x plus two और इसका हो जाएगा ये वाला माइनस और ये वाला माइनस, ये माइनस माइनस मिल करके क्या हो गया प्लस, तो प्लस सेवन। और देखिए इसका जब हम फिर से बटा में लाएंगे तो बटा में आएगा तो एक बटा हो जाएगा, यानी कि एक बटा क्या हो जाएगा वन बाई, तो one by x plus two, क्योंकि ये पावर निगेटिव है, जब नीचे आएगा तो पॉजिटिव करेंगे तो ये माइनस पॉजिटिव होगा तो ये वन आ जाएगा प्लस का सी। आप इतना भी छोड़ सकते हैं या एक लाइन और इसको बढ़ा सकते हैं आंसर के लिए, three log x plus two और इसको इन टू करेंगे तो हो जाएगा सेवन और बाई में एक्स प्लस टू, और ये हो गया आपका आंसर, कोई दिक्कत नहीं होगा। इसी तर, इस तरीके से हमारा पूरा क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर चौदह बन चुका है, ठीक है ना। अब क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, ठीक है ना। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह जो है ये देखिए वन बटा x to the power four minus one, इसका इंटीग्रेशन मुझे इसका मान ज्ञात करना है, ठीक है ना। तो इसका इंटीग्रेशन कैसे करेंगे, तो सबसे पहले ना क्वेश्चन को पहले जो है और इजी कीजिए क्वेश्चन को, और आप क्या कर सकते हैं, तो क्वेश्चन को हम ऐसे लिख सकते हैं, ध्यान से देखिएगा कि वन बटा x x to the power four minus one d x, इसको हम लिख सकते हैं कि वन बटा, ये देखिए एक्स का पावर फोर को हम लिख सकते हैं एक्स का पावर टू का स्क्वायर लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, यानी कि इसको लिख सकते हैं एक्स का पावर टू का होल स्क्वायर, तो A square minus B square का फॉर्मूला होता है A minus B into A plus B. इसको हम ये ऐसे भी लिख सकते हैं क्योंकि x to the power four जो है इसको लिख सकते हैं एक्स यानी एक्स स्क्वायर का पावर स्क्वायर और एक का वन का स्क्वायर, तो A square minus B square, तो A minus B into A plus B formula होता है। अब इसको थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं, ध्यान से देखिएगा, इसको हम लोग थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं। कैसे बढ़ा सकते हैं, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं कि वन बटा A square minus B square, one को वन का स्क्वायर लिख सकते हैं, फिर से हो गया A square minus B square, तो A minus B into A plus B, और ये आपका ऐसे ही रहेगा एक्स स्क्वायर प्लस वन और इसका डी एक्स। तो कुल मिलाकर के देखिए कि इस क्वेश्चन को हम यहाँ पे ले आए। अब मुझे इसका इंटीग्रेशन करना है क्योंकि इसको हम इस रूप में लाए हैं। अब इसका इंटीग्रेशन कैसे करेंगे, तो फिर से इसको पार्शियल फ्रैक्शन में चेंज करेंगे। तो देखिए ये रैखिक, ये भी रैखिक, तो ए बटा इतना, बी बटा इतना, और ये अंतिम में द्विघात है और इसका और गुणनखंड नहीं होगा, तो सी एक्स प्लस डी बटा एक्स स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा, यानी द्विघात समीकरण जिसका हम लोग और गुणनखंड नहीं कर सकते हैं। तो इस हिसाब से लिखेंगे ध्यान से कि माना वन बटा x minus one into x plus one into x square plus one को जब पार्शियल फ्रैक्शन में बदलेंगे तो ये हो जाएगा ए बटा एक्स माइनस वन प्लस का हो जाएगा बी बटा एक्स प्लस वन, और ये द्विघात समीकरण इसका और गुणनखंड नहीं होगा तो ये हो जाएगा सी एक्स प्लस डी। ध्यान से देखिएगा सी एक्स प्लस डी और बटे में हो जाएगा ये आपका एक्स स्क्वायर प्लस वन। इस चीज़ को आपको समझना है, इस रूप से बदलाएगा। अब क्या करते हैं, हमेशा की तरह इसका एलसीएम करेंगे तो ये तो ऐसे ही रहेगा one by x minus one into x plus one into में एक्स स्क्वायर प्लस वन, और इधर जब इसका एलसीएम करेंगे तो x minus one into x plus one into x square plus one है, ठीक है ना। अब क्या करेंगे, इसमें देखिए कि x minus वन से x minus one cancel होगा तो ये पूरा बच जाएगा x plus one और ये, तो यहाँ पर लिखेंगे a into x plus one into x square plus one. इसमें देखिए एक्स प्लस वन से एक्स प्लस वन कैंसिल होगा, तो b into x minus one into में एक्स स्क्वायर प्लस वन, और आखिरी में प्लस में हो जाएगा आपका पहले सी एक्स, और सी एक्स के साथ इंटू करेंगे तो ये पूरा कट जाएगा, तो क्या बचेगा x minus one into x plus one, ठीक है ना। और जब इसको हम गुना करेंगे, ध्यान से देखिएगा, इसको इसको गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा a square minus b square. तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, ध्यान से देखिएगा, अगर इसको मैं गुना कर दूं तो कितना हो जाएगा a plus b into minus a square minus b square, तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या कर दें, जगह थोड़ा सा अभाव है, तो एक्स स्क्वायर ध्यान से देखिएगा माइनस वन हो जाएगा, क्योंकि ये तो कट चुका है, x square plus one x square plus one cancel हो चुका है, तो ये दोनों बच रहा है, तो इसको गुना कर दिए एक्स को एक्स एक्स स्क्वायर, यानी a minus b plus b, a square minus b square. अब प्लस में होगा, यहाँ पे प्लस डाल दीजिए, ध्यान से यहाँ पे प्लस और ये डी डाल दीजिए, डी इंटू फिर से एक्स स्क्वायर माइनस वन, ठीक है ना, क्योंकि स्पेस का कमी था, इस चीज़ को समझ लीजिए। अगर आप नहीं समझे तो इसको मैं रफ में बता देता हूँ कि मैंने कैसे किया। यहाँ पर जो है देखिए ध्यान से कि यहाँ पर मेरे पास था सी एक्स प्लस डी, ठीक है ना, और इसको हमको नीचे से डिवाइड करना था x minus one into x plus one into x square plus one. तो इसमें देखिए कि ये से ये कट जाता है, तो ये बच रहा है मेरे पास, तो इसको गुना करेंगे पहले सी एक्स, तो इसको लिख सकते हैं c x into a minus b into a plus b, तो a square minus b square plus फिर डी लगाकर फिर ये कट चुका है तो a minus b into a plus b, तो फिर एक्स स्क्वायर माइनस वन। तो यही हमने यहाँ पे लिखा है, तो इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा कि हमने यहाँ पे यही लिखा है थोड़ा सा शॉर्ट में, ठीक है ना, स्पेस की कमी होने के कारण। चलिए कोई बात नहीं, अब आगे देखिए, ये पूरा से पूरा ये कट गया, तो अब इधर क्या बच गया, इधर तो वन बच गया, और इधर क्या बच गया ए इंटू, अब इसको हम लोग अगर गुना करेंगे, ध्यान से देखिएगा, इसको हम लोग और ज़्यादा गुना करें तो गुना करेंगे तो क्या होगा, तो गुना करने पर मेरे पास हो जाएगा, इसको पूरा को गुना करेंगे तो x cube plus x square plus x plus one, x को एक्स स्क्वायर से किए तो एक्स क्यूब, एक्स को वन से किए तो एक्स, और वन को एक्स स्क्वायर से तो एक्स स्क्वायर, और वन को किसी तो वन, और मैंने सजा कर लिख दिया, कोई दिक्कत। प्लस देखिए बी, और बी इंटू फिर इसको गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा x cube minus x square plus x minus one, और प्लस में सी इंटू क्या बचेगा, तो सी हमारा, इसको जब हम गुना कर देंगे तो क्या हो जाएगा, सी हमारा हो जाएगा एक्स क्यूब क्योंकि एक्स से गुना करेंगे ना इसको तो एक्स क्यूब और माइनस वन को एक्स से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का एक्स, ठीक है। और आखिरी में जो है ये देखिए प्लस का डी इंटू ये वाला डी इंटू, तो फिर क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर और माइनस का वन हो जाएगा, क्योंकि इसमें एक्स नहीं है इसीलिए यहाँ क्यूब नहीं होगा। और सी एक्स में एक्स था तो एक्स को एक्स स्क्वायर से किया तो एक्स क्यूब, और माइनस वन को एक्स से किया तो माइनस एक्स, लेकिन डी में तो एक्स नहीं है तो ये जैसो का तैसो रह जाएगा। तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या करेंगे, दोनों तरफ एक्स क्यूब एक्स स्क्वायर और एक्स के गुणांक को अब लिखेंगे, दोनों तरफ x cube x square x के गुणांकों और अचर संख्याओं की तुलना करने पर, ठीक है ना, सबकी तुलना कर देंगे। तो तुलना करने पर देखिए यहाँ हमारे पास क्या इक्वेशन बनेगा। तो इधर देखिए ना तो एक्स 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 क्यूब है, ना एक्स स्क्वायर है, ना एक्स है, कुछ भी नहीं है। तो इधर का क्या हो जाएगा जीरो, और इधर करेंगे तो एक्स क्यूब में ए आ जाएगा, है कि नहीं, एक्स क्यूब में क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा, यहाँ बी आ जाएगा और सी आ जाएगा, यानी तीनों आ जाएगा। क्या आ जाएगा, A plus B plus C. तो इधर तो जीरो, इधर A plus B plus C, इसको मान लीजिए समीकरण एक, ठीक है ना। और ये वाला जो आपका है ये, इसको ये वाला समीकरण एक मान लीजिए, ठीक है ना। अब इसमें देखिए, अब एक्स, एक्स क्यूब का कंपेयर कर दिया, अब एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, कुछ भी नहीं, तो इधर जीरो, इधर एक्स स्क्वायर में क्या हो जाएगा ए, इधर क्या हो जाएगा माइनस बी, इधर है ही नहीं, और यहाँ पर डी आ जाएगा क्योंकि डी के साथ है ना, तो इसीलिए इधर हो जाएगा ए माइनस का बी प्लस का डी, इक्वेशन सेकंड। और फिर से एक्स भी नहीं है इधर, एक्स, एक्स का जब कोफिशिएंट का कंपेयर करेंगे तो नहीं होगा, इधर एक्स में क्या आ जाएगा, इधर आ जाएगा ए प्लस का बी माइनस का सी, और आखिरी में अचर संख्या, तो अचर संख्या में इधर क्या वन है, तो इधर हो गया आपके पास वन, और इधर हो गया ए माइनस बी और माइनस का डी, समीकरण चार। अब पूरा को आप सोल्व कर लीजिएगा समीकरण एक दो तीन चार को, तो आपको ए बी सी और डी का मान निकल जाएगा। अगर हम अभी करेंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसीलिए हम कर चुके हैं। ए बराबर हमारा मान कितना आ गया है, सबका मान लिख देंगे, ए बराबर वन बाई फोर आया है, बी बराबर माइनस वन बाई फोर आएगा, आप करके देख लीजिएगा, सी बराबर जीरो आया और डी बराबर माइनस वन बाई टू आया। अब इन सारे वैल्यू को जो है ए बी सी और डी का वैल्यू ये समीकरण एक में यहाँ पर हम लोग ए बी सी और डी के जगह पर पुट कर देंगे, ठीक है।
तो देखिए कैसे होगा। तब इसके लिए क्या करेंगे, हम लिखेंगे ए बी और ए बी और सी का, ए बी और सी का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है, समीकरण एक में रखने पर, तो समीकरण एक में जब ए बी सी का मान रखेंगे तो क्या हो जाएगा हमारे पास, तो समझना है, तो इधर तो यही रह जाएगा, इधर तो जो क्वेश्चन ऊपर में आपने लिए है वही रहेगा। क्या हो जाएगा, x minus one into x plus one into x square plus one, और इधर हो जाएगा ए, तो ए का मान कितना है एक बटे चार, तो एक बटा चार को हम लोग क्या कर देंगे, बाहर कर देंगे, ठीक है ना। तो हमारे पास क्या बचेगा, इधर में, इधर में हमारे पास बचेगा एक बटा एक्स माइनस वन, ठीक है, प्लस में बी का मान माइनस एक बटा चार, इसको अगर बाहर कर दिए तो हमारे पास क्या बचेगा, एक बटा एक्स प्लस वन, ठीक है। और जब सी का मान डालेंगे तो सी का मान हमारे पास जीरो था, तो ये हो जाएगा जीरो। यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर हमारे पास प्लस हो जाएगा जीरो इंटू एक्स, यहाँ पर ध्यान से समझिएगा, यहाँ देखिए सी जीरो है तो zero into x plus d है, तो डी का मान हम लोग कितना निकाले, तो डी का मान निकाले हैं एक बटे दो। यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉब्लम है जगह का, तो यहाँ पर डी का मान हम लोग रख रहे हैं माइनस एक बटे दो, ये देखिए एक बटे दो, ठीक है। अब इतना कर दिए, अब क्या करेंगे, बटा में आपके पास क्या आ जाएगा, आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस का वन। अब दोनों तरफ samakalan कर दीजिए इंटीग्रेशन, तो इधर भी कर दिए डी एक्स और इसको बाहर करके इधर भी कर दिए डी एक्स, इसको बाहर करके इधर भी डी एक्स कर दिए, ठीक है ना, और इसका भी कर देंगे डी एक्स, ठीक है ना, सबका डी एक्स कर दिए। अब आराम से बनाइए, तो अब हमारे पास क्या हो जाएगा, वन बाई फोर और one by x minus one का फार्मूला हो जाता है लॉग एक्स, तो इस हिसाब से हो जाएगा वन बाई फोर लॉग और एक्स के जगह पर है एक्स माइनस वन, ठीक है, माइनस जो यहाँ पर है वन बाई फोर, तो फिर से हो जाएगा माइनस वन बाई फोर और हमारा हो जाएगा लॉग एक्स प्लस वन, ठीक है। और यहाँ पर जो है ध्यान से देखना है कि इसको आप अलग अलग कर देंगे, सी के साथ अलग और इसके साथ अलग, तो यहाँ पर हो जाएगा, ध्यान से देखना है, माइनस वन बाई टू, ठीक है ना, ये जो वन बाई टू हमने यहाँ पर मान रखा था, ठीक है ना, क्योंकि इसको अगर जीरो से गुना करेंगे तो जीरो एक्स हो जाएगा, तो जीरो एक्स हो जाएगा तो वो तो खत्म हो गया, तो केवल क्या बच गया माइनस वन। देखिए ये खत्म हो गया, जीरो को एक्स से गुना किए जीरो एक्स, तो खाली क्या किया माइनस वन बाई टू, तो इसको बाहर कर दिए, और बाहर जब कर दिए तो हमारे पास केवल क्या बच गया एक और बटे में एक्स स्क्वायर प्लस वन इसका डी एक्स, ठीक है। अब इसका डी एक्स करेंगे तो यहाँ पर देखिए log m minus log n, one by four log x minus one है और one by four log x plus one है, तो log m minus log n का फार्मूला होता है कि वन बाई फोर लॉग और हो जाएगा एम बटा एन, तो यहाँ हो जाएगा एक्स माइनस वन और बटे में हो जाएगा एक्स प्लस वन, कोई डाउट, और माइनस हो जाएगा वन बाई टू और ये माइनस वन बाई टू इसको ये कर दिए, और वन बटा एक्स स्क्वायर प्लस वन का जो इंटीग्रेशन होता है वह होता है टेन एक्स, तो यहाँ पर टेन एक्स प्लस सी, ये आपका क्या हो गया आंसर। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर जो है पंद्रह वो कंप्लीट होता है, ठीक है ना। तो यह फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।